खबर उन्नाव से हैं जहां मियागंज समुदाइक स्वास्तिकेंद्र पर आने वाले मरीजों से स्टाफ नर्स द्वारा अवैद वसूली किये जाने के मामले में जिलाधिकारी ने कारवाई के निर्देश दिये हैं। दरसल मियागंज समुदाइक स्वास्तिकींड पर स्टाफ नर्स द्वारा मरीजों से अवैद वसूली की जा रही थी। स्टाफ नर्स द्वारा मरीजों से अवैद वसूली करने का एक वीडियो भी वायरल हुआ था। वीडियो वारल होने के बाद भी स्टाफ नर्स पर कोई कारवाई नहीं हुए थी, जिसके बाद मामला जलाधिकारी के संग्यान में आने पर सीमो से जवाब मांगते हुए ततकाल कारवाई करने के निर्देश दिये हैं। इस मामली में जलाधिकारी रवींद्र कुमार ने सीमो को त्वरिक कारवाई करने के आदेश दिये। आने जलाधिकारी के पर सीमो से जवाई करने के भी.